प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः विषय सामाजिक विज्ञान कार्य पुस्तिका में पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग एक में अध्याय आठ ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका के प्रश्नोत्तर हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल को देख रहे हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। तो पहला चित्र आप देख रहे हैं, एक किसान जो है ट्रैक्टर से खेत की जुताई कर रहा है। दूसरे में एक चाय के बागान से कुछ महिलाएँ चाय पत्तियों को तोड़ रही हैं। इसके बाद में तीसरे में चित्र में जो मछुआरे हैं वो जाल फेंक रहे हैं, मछलियाँ पकड़ रहे हैं। और तीसरे में धान की रोपाई की जा रही है। और चौथे में क्या है, एक जलयान है वो पानी के अंदर चल रहा है। और छठे में जो एक किसान है वो बैलगाड़ी से कुछ सामान ढो रहा है या शहर ले जा रहा है। आप देख सकते हो। उपयुक्त चित्रों को ध्यान से देखो, ये चित्र किस कार्य से संबंधित है नीचे लिखो। तो चित्र एक में खेत की जुताई कर रहा है किसान, चित्र दो में चाय के बागान से चाय पत्ती तोड़ रही है। इसके बाद में तीसरे में मछली पकड़ने की मछुआरे जाल में जाल पानी में डाल रहे हैं, धान का रोपण किया जा रहा है। चौथे में, पांचवें में जलयान है, छठे में बैलगाड़ी में यातायात हो रहा है। और ख इन कार्यों में उन कार्यों को छांटो जो तुम्हारे क्षेत्र में होते हैं। तो ट्रैक्टर से जुताई, धान रोपण, बैलगाड़ी से यातायात। समुद्री तटों पर प्रमुख व्यवसाय क्या होता है? तो मछली पकड़ना ही होगा समुद्र के अंदर। तो चाय बागान भारत के किन राज्यों में अधिक होती है? तो असम, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश में चाय की खेती की जाती है। इसके बाद में भारतवर्ष गाँव का देश है, यहाँ पर लोग भिन्न तरीकों से अपनी आजीविका चलाते हैं। कलपट्टू गांव तमिलनाडु में समुद्र तट के पास है। यहाँ के लोग टोकरी बनाना, बर्तन, ईंट, घड़े तथा बैलगाड़ी बनाने का काम करते हैं। यहाँ नारियल और आम के काफ़ी बाग हैं। इसके साथ साथ कपास, केला, गन्ना भी उगाया जाता है। तुलसी रामलिंगम की ज़मीन पर काम करती है। रामलिंगम उसे चालीस रुपये प्रतिदिन मजदूरी देता है। तुलसी का पति रमन भी मजदूरी करता है। शेखर एक छोटा किसान है। कलपट्टू गांव में किसान तथा खेतीहर मजदूर रहते हैं। भारतवर्ष के ग्रामीण परिवारों में से करीब चालीस प्रतिशत खेतीहर मजदूर हैं। समुद्र तटीय इलाकों के लोग मछलियां पकड़ने का भी काम करते हैं। क्रियाकलाप दो, कलपट्टू गांव और तुम्हारा गांव किस राज्य में स्थित है? ऊपर दिए गए मानचित्र में रेखांकित करते हुए दर्शाओ। तो कलपट्टू तमिलनाडु के अंदर है। और आप जैसे मैंने यहाँ पर एक उदाहरण देकर बता रखा है, जैसे आपका गांव मान रायपुर हो तो वो हरियाणा के अंदर है। इस तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते हो। आगे चलते हैं। कलपट्टू के लोगों के कामों था तुम्हारे गांव के लोगों के कामों क्या अंतर है? कलपट्टू के लोग टोकरी बनाना, बर्तन, ईंट, घड़े तथा बैलगाड़ी बनाते हैं। हमारे गांव के लोग खेती करते हैं और कुछ शहर में नौकरी करने जाते हैं। ऐसे कौन से वृक्ष हैं जो कलपट्टू में है और तुम्हारे यहाँ नहीं है? तो हमारे यहाँ नारियल के वृक्ष हैं, केले के वृक्ष नहीं है। तुलसी किन के खेतों में काम करती है? तो रामलिंगम के खेतों में। तुलसी को प्रतिदिन कितनी मजदूरी मिलती है? तो चालीस रुपये प्रतिदिन। तुलसी घर पर क्या क्या काम करती है? तुलसी घर पर बर्तन धोना, साफ सफाई, खाना बनाना, कपड़े धोने का काम करती है। रामलिंगम के परिवार के पास कितनी ज़मीन है? तो ज़्यादा ज़मीन है बहुत, जिससे काम मजदूर कर, जिससे वो मजदूरों से काम करवाते हैं।
क्रियाकलाप तीन, भारत में गाँव के भूमिहीन लोग काम की तलाश में कहाँ जाते हैं? तो काम की तलाश में भूमिहीन लोग बड़े बड़े शहरों में जाते हैं। हमारे देश के ग्रामीण परिवारों के कितने प्रतिशत लोग खेतीहर मजदूर हैं? तो चालीस प्रतिशत खेतीहर मजदूर हैं जिनके पास खेती नहीं है। मछली पकड़ने का काम कब नहीं किया जा सकता? तो समुद्र में तूफान आने पर, ज़्यादा वर्षा आने पर। इसके बाद में गए गए केट केटामेरेन का चित्र बनाओ। अपनी पाठ्य पुस्तक के प्रश्न संख्या चौरासी पर बने चित्र की मदद ले सकते हैं। तो ये आपको खुद बनाना है चित्र। क्रियाकलाप चार, सीढ़ी नुमा खेत में कौन कौन सी फसलें उगाई जाती है? तो गेहूं, चावल, चाय, कॉफ़ी। सीढ़ीनुमा खेत कहाँ मिलते हैं? हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, नागालैंड के अंदर। क्या आपके गांव में सीढ़ीनुमा खेत है? नहीं। क्रियाकलाप पाँच, निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर अपने गांव एवं कलपट्टू गांव तमिलनाडु की जानकारी करते हुए समानता एवं अंतर लिखो। तुलसी का गांव और आपका गांव, नाम कलपट्टू, रतिपुर। उद्योग, खेती करना, टोकरी, बर्तन, घड़े, बैलगाड़ी बनाना कलपट्टू के अंदर। रतिपुर के अंदर खेती करना, मिट्टी के बर्तन बनाना, पास के शहर में नौकरी करना, पशुपालन, दुकान किसकी अंदर, लोहार, धोबी, बुनकर, नाई आदि, चाय, सब्जी, खाद, कपड़े की और परचून की, मिठाई की, दूध की, नाई की, सब्जी की, बिजली सामान की, टायर पंचर की ये दुकान रतिपुर के अंदर है। प्रमुख फसलें कलपट्टू के अंदर धान, आम, नारियल, गन्ना, कपास, केला है और रतिपुर के अंदर गेहूं, बाजरा, मक्का, ज्वार, धान, कपास, सरसों, मूंग है। क्रियाकलाप छः, अपने गांव के किसी जमीन किसान के बारे में जानकारी प्राप्त करें, उसके पास कितनी ज़मीन है। जैसे मैंने यहाँ पर एक एकड़ लिखी, आप पाँच एकड़, दस एकड़ कुछ भी लिख सकते हो। उसकी ज़मीन में एक वर्ष में क्या क्या पैदावार होती है? गेहूँ, कपास, धान, बाजरा बो सकता है। वह क्या वह खाद बीज खरीदने के लिए कर्ज लेता है? हाँ बिल्कुल। वह कर्ज कहाँ से लेता है? तो सरकारी बैंक से। खेती के अलावा उसकी कमाई की और क्या साधन है? तो पशुपालन। अपनी ज़मीन पर उगने वाली पैदावार का वह क्या करता है? तो पैदावार को किसान शहरों के व्यापारियों को बेचता है। आगे है, भारत के किसी अन्य राज्य की पुस्तक पढ़ो और वहाँ के ग्रामीण जीवन के बारे में जानकर कुछ प्रमुख बातें लिखो। भारतीय ग्रामीण जीवन कृषि पर आधारित है। सादा जीवन जीना पसंद है। गाँव का विकास धीमी गति से होता है। गरीबी तथा अशिक्षा ज़्यादा है। तुम अपने गांव के लोगों की आजीविका के कार्यों की सूची बनाओ। तो खेती करना, पशु पालना, गैर कृषि गतिविधियां, शहरों में जाकर नौकरी करना। तुम्हारे क्षेत्र में किसानों की प्रमुख समस्याएं क्या है? कृषि में आधुनिक उपकरणों का प्रयोग न करना, परिवहन सुविधाओं की कमी, भंडारण सुविधा में कमी, पानी सिंचाई का प्रबंध उचित नहीं है। हरियाणा के किसानों को सरकार की ओर कौन कौन से अनुदान तथा ऋण सुविधाएं उपलब्ध हैं? अध्यापक विभाग की शिक्षा है, मशीनों पर सब्सिडी दी जा रही है, किस्तों पर ऋण की सुविधा है, खाद की सुविधा है, सोलर पैनल की सुविधा है, फसल बीमा है, बागवानी को बढ़ावा दिया जा रहा है, भंडारण की सुविधा है। तो प्यारे बच्चों, ये था अध्याय आठ, ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका, जिसको आज हमने इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट किया है। आगे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।